सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है poonam kaur recipes में। तो दोस्तों, सर्दियों में पालक और मटर दोनों बहुत ही अच्छे और फ्रेश मिलते हैं। आज हम इन दोनों से मिलाकर एक बहुत ही अच्छी सी रेसिपी बनाएंगे, चटपटी सी, घर में सभी को पसंद आएगी। तो देर ना करते हुए चलिए अपनी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। पर उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को अभी लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहां पर क्लिक करके बेल नोटिफिकेशन जरूर दबाइए ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आ सके। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर पालक ले ली है। दो से तीन बार बिल्कुल साफ़ पानी से हम इसे वॉश कर लेंगे अच्छी तरह से। और अब हम यहाँ पर पालक को काट लेते हैं। तो पालक की डंठल को अलग कर लेते हैं और उसके पत्तों को अब हम चॉप कर लेंगे। अगर डंठल बहुत पतली वाली है, छोटी वाली है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। पर जहाँ पर आप देखें कि डंठल बहुत मोटी है, थिक है और हार्ड लग रही है तो अब हम उसे हटा देंगे और उसके पत्तों को इस तरह से हम बारीक टुकड़ों में काट लेंगे, जैसे हम अक्सर पालक को काटते हैं। तो यहाँ पर मैं सभी पालक को काट कर रेडी कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पर 400 से 500 ग्राम के करीब पालक ले ली थी, या आधा केजी भी आप पालक कंसीडर कर सकते हैं। जितनी भी आपको बनानी हो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर आधे किलो के बराबर पालक ले ली थी। तो यहाँ पे हमने सारी पालक को अच्छी तरह से काट लिया है। अब चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच तेल। जैसे ही आप देखें कि तेल गर्म हो गया है, फिर हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा और साथ ही लहसुन की 10 से 12 कलियां या 15 कलियां मैंने ले ली हैं और उन्हें हम साबुत ही इसमें डाल देंगे। दोस्तों, जो हरी सब्जियां होती हैं ना, जैसे मेथी, पालक, साग, उनमें जो लहसुन का फ्लेवर है ना, वो बहुत ही कमाल का रोल प्ले करता है। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने लहसुन को बिल्कुल साबुत ही डाला है, क्रश भी नहीं किया है। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। एक बार आप पक्का ट्राई कीजिएगा। अब जब आप देखें कि हमारा जो जीरा और लहसुन है उसका कलर चेंज हो चुका है, तो अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज डाल देंगे और उसे लो फ्लेम पर चलाएंगे। हमें यहाँ पर प्याज का कलर बिल्कुल नहीं बदलना है, ट्रांसपेरेंट होने तक हमें इसे पकाना है, यानी कि आर पार दिखाई दे सके प्याज में से, मतलब हल्का सा वैसा इसका हमें लुक चाहिए। जब आप देखें कि प्याज इस तरह से चेंज हो चुके हैं, फिर हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर, या फिर अगर बड़ा टमाटर है तो आप एक टमाटर का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से अब हम मिक्स कर लेते हैं। अब दोस्तों, जैसे ही जाते हैं टमाटर वैसे ही जाते हैं सूखे मसाले। वैसे आप यहाँ पर टमाटर की प्योरे बनाकर भी ऐड कर सकते हैं, मर्ज़ी बिल्कुल आपकी है। सूखे मसालों में हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर। साथ ही मैंने इसी स्टेज पर आधा छोटा चम्मच गरम मसाला भी इसमें ऐड कर लिया है। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है।
आप मैगी मसाला भी ऐड कर सकते हैं या चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। सभी सूखे मसाले इस स्टेज पर हम ऐड करेंगे, अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पर ढक्कन लगाकर चार से पाँच मिनट छोड़ देंगे। लाइक उससे क्या होगा, हमारे जो टमाटर है ना ये सॉफ्ट हो जाएंगे। हमें टमाटर अच्छे सॉफ्ट चाहिए, इसलिए मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ एक बार और ढक्कन लगाकर चार पाँच मिनट के लिए हम इसे छोड़ देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पर। जब तक हमारे टमाटर सॉफ्ट हो रहे हैं, हम यहाँ पर बनाएंगे एक पेस्ट। तो एक मिक्सी जार ले लिया है, उसमें लहसुन की पाँच से छः कलियाँ डालेंगे, दो हरी मिर्च डालेंगे, बड़ी वाली मैंने ले ली है ताकि स्पाइसी फ्लेवर आ सके, और काफ़ी सारा हरा धनिया ले लिया है, अच्छी तरह से वॉश करके लीजिएगा। इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा पानी, एक से दो चम्मच पानी डाल लीजिएगा, उसको डालकर हम इसकी पेस्ट बना लेंगे। और अब आप देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारी ये हरे धनिया की पेस्ट बन चुकी है। यहाँ पर ध्यान देना है पानी बहुत कम डालना है और अच्छी तरह से इसे पीस कर रेडी कर लेना है। तो यहाँ पर हमने पेस्ट को रेडी कर लिया। जब तक हमारे जो टमाटर थे वो बढ़िया से मैश हो चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत अच्छी तरह से मैशी मैशी हो चुके हैं। तो इस स्टेज पर हमने जो पालक रेडी कर ली थी, अब वो पालक अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं। तो दोस्तों ये सारी पालक हमने इसमें डाल दी है। उसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है 1 cup matar. फ्रेश मटर का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। तो यहाँ पर हमने इसमें मटर डाल दिए और अब हम कुछ नहीं करेंगे, ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे छोड़ देंगे। अब ऐसा हम क्यों करते हैं दोस्तों, पालक अपने अंदर बहुत पानी लेती है। जब हम इसको ढक्कन लगाकर रखते हैं ना तो अपना जितना भी पानी है वो छोड़ देती है। तो ये देखिए ढक्कन लगाने से क्या होता है, वो उस स्टेज पर काफ़ी जल्दी और काफ़ी सारा कुक हो जाता है। इसीलिए हम स्टार्टिंग में इसे मिक्स नहीं करते हैं, ढक्कन लगाकर छोड़ देते हैं। तो पालक जो है जल्दी भी पकती है और बहुत अच्छा फ्लेवर भी देती है। अब 10 मिनट के बाद जब हम इसे ओपन कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं कढ़ाई में काफ़ी सारा पानी हो चुका है पालक का और मटर भी काफ़ी अच्छे कुक हो जाते हैं। तो अब हम फिर से ढक्कन लगाकर 7 से 8 मिनट के लिए इसे छोड़ देते हैं ताकि जो हमारी पालक है, मटर है, सभी मसाले हैं, तड़का है, सब कुछ अच्छी तरह से कुक हो जाए। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर छोड़िएगा, बीच में मिक्स करने की भी आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इस स्टेज पर कढ़ाई में बहुत सारा पानी होता है तो धीरे-धीरे वो पानी सूखता जाता है। आप 8 से 10 मिनट हो चुके हैं ओवरऑल आप देख सकते हैं हमारी पालक का रंग चेंज हो चुका है, मटर का भी रंग चेंज हो चुका है, दोनों चीज़ें बहुत अच्छी तरह से कुक हो चुकी हैं। तो अब हम इसे ढक्कन नहीं लगाएंगे। आप देख सकते हैं हल्के सी पानी की कसर दिखाई दे रही है, उसे हम इसे ओपन ही रख के ड्राई करेंगे। तो अब हमें यहाँ पर ऐड करना है वो पेस्ट हरे धनिए की जो हमने बनाई थी। दोस्तों ये जो पेस्ट है ना, गेम चेंजर का काम करेगी इस रेसिपी में, बिल्कुल इसके स्वाद को बदल देगी और एकदम अल्टीमेट सा फ्लेवर इसे देगी। आप एक बार इस तरीके से ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। स्पेशली सर्दियों में तो इसे खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो सारी पेस्ट मैंने ऐड कर ली और उसके साथ मैंने इसमें डाल दिया एक बड़ा चम्मच देसी घी।
देसी घी भी पालक के साथ बहुत अच्छा लगता है, तो आप पक्का ट्राई कीजिएगा। अब कुछ नहीं करूँगी, धीमी आंच पर सात आठ मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे ताकि जो थोड़ा बहुत पानी हमें दिख रहा है वो सूख जाए। ढक्कन यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं लगाना है, इस बात का ध्यान दीजिएगा आप। और ये देखिए सात से आठ मिनट के बाद हमारे जो मटर और पालक है वो बनकर तैयार हो चुके हैं। और ये रेसिपी सच में बताऊँ इतनी कमाल की लगती है ना, आपको ये बेहद पसंद आएगी। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं। ये गर्मा गर्म सर्व करने के लिए रेडी है। ये रेसिपी बहुत ही आसान है, बस कुछ बेसिक चेंजेस से इसके स्वाद में चार चांद लग जाएंगे। आप एक बार इस तरीके से सर्दियों में इस पालक की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। बढ़िया बढ़िया मटर आते हैं सर्दियों में, बढ़िया सी पालक आती है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।
तो दोस्तों देखा आपने, पालक और मटर की रेसिपी बहुत ही आसान और शानदार सी है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना और आपकी रेसिपी कैसी बनी नीचे कमेंट्स में मुझे लिखकर बताना। अब मैं आपके साथ मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।